लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
अद्भुत अदम्य साहस की परिभाषा है, ये मिटती मानवता की एक आशा है, ये सृष्टि की शक्ति का वरदान है, ये अवतार नहीं है, ये इंसान है। शक्तिमान, शक्तिमान, ये आत्मशक्ति है, दुनिया बदल सकती है, फूलों में ढल सकती है, शोलों से जल सकती है। होता है जब आदमी को अपना ज्ञान, कहलाया वो शक्तिमान, शक्तिमान, शक्तिमान।
इस कहानी के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक हैं, जिसका किसी भी व्यक्ति या घटना से कोई संबंध नहीं है। यदि किसी घटना के साथ इसकी समानता होती है तो इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा।
आपके प्रभाव से सारा का सारा शहर पापी बन चुका है। फिर गीता जी पाप को स्वीकार क्यों नहीं कर रही?
अंधेरा उन्हीं लोगों को अपना गुलाम बना सकता है जिनके दिलो दिमाग पर थोड़ा सा ही सही मगर पहले से ही पाप हो। वो मैं नहीं, मेरी छाया थी। अब मैं तुम्हें लंबी समय यात्रा पर भेजता हूं शक्तिमान।
शक्तिमान को इस समय में वापस लाने के लिए हमें एक और शक्तिमान लाना होगा।
लेकिन इस दुनिया में तो सिर्फ एक ही शक्तिमान है।
किल्विष ने वर्तमान के शक्तिमान को समय यात्रा पर भेज दिया है। हमें अभी भूतकाल का शक्तिमान मिल सकता है देवी गीता।
परंतु मैं यानी इनके समय का शक्तिमान क्या कर रहा है? वो क्यों नहीं रोक रहा किल्विष को?
उसने रोकने की कोशिश की थी, लेकिन किल्विष ने समय यंत्र से उसे न जाने किस समय में भेज दिया है।
आओ shaktimaan.
और अब देखिए।
अंधेरा कायम, अंधेरा कायम रहे, अंधेरा कायम रहे, अंधेरा कायम रहे,
अंधेरा कायम रहे, अंधेरा कायम रहे,
अंधेरा कायम रहे।
shaktimaan, किल्विष से किसी भी तरह उन दोनों यंत्रों को प्राप्त करना।
अंधेरा कायम रहे।
मैं मेयर कुमार रंजन आज से ये शपथ लेता हूं कि पूरे शहर में पाप फैलाऊंगा, पूरे शहर को अंधेरे का गुलाम बनाऊंगा।
या या shaktimaan, तू ये समय यात्रा से वापस कैसे आ गया? ठीक है, अगर तू समय यात्रा से वापस आ गया है तो अब तुझे अंधेरे की आग में जलकर राख होना होगा।
पाप की आग से उठने वाली जलन मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। हटाना होगा इसे।
या! या!
नामुमकिन।
अरे हम लोग यहाँ कैसे आ गए? ये क्या हुआ? हम लोग को क्या हो गया था ये? अरे
अब दूसरे यंत्र की बारी है तमराज किल्विष, दे दो मुझे,
ना, ये यंत्र मैं तुझे कभी नहीं दूंगा शक्तिमान, कभी नहीं।
दे दो।
ये
वो भाग गया शक्तिमान।
अब हम उसे कैसे पकड़ेंगे?
शक्तिमान, मैंने किल्विष के कपड़े पर टोही यंत्र लगा दिया था, अब वो हमें उसकी दिशा बता रहा है।
गीता जी, ये सब क्या हो रहा है? क्या हो रहा है यहां पर? और वो कौन था जिसे शक्तिमान फाइट कर रहा था?
वो किल्विष था।
कौन किल्विष?
अब
देवी जी, देर करना उचित नहीं होगा, हमें चलना चाहिए।
हाँ, ये सब कुछ आपको बाद में पता चल जाएगा मिस्टर कुमार।
लेकिन
शक्तिमान, हमें ले चलो, हमें टोही यंत्र से निकली तरंगों का पीछा करना है।
हाँ।
ठीक है, आओ।
शक्तिमान तो एक बार फिर जीत गया। हाँ।
उधर शक्तिमान, उधर से आ रही है तरंगे।
नहीं शक्तिमान, वो किल्विष का पाप क्षेत्र है, वहां तुम मत बढ़ो।
पाप क्षेत्र?
हाँ, तुम तुम किल्विष के पाप क्षेत्र के बारे में नहीं जानते, लेकिन अगर तुम वहां जाओगे ना तो शक्तिहीन हो जाओगे।
शक्तिहीन? वो कैसे?
ओहो शक्तिमान, ये बातें हम नीचे उतर के भी कर सकते हैं ना। पहले हमें नीचे उतारो, मैं तुम्हें सारी बातें बताती हूँ।
देवी गीता कह रही है तो हमें नीचे उतरकर उनकी बातें सुननी चाहिए शक्तिमान।
ठीक है। हाँ, तो तुम किस पाप क्षेत्र की बात कर रही थी गीता?
तुम्हें अभी किल्विष के इस पाप क्षेत्र के बारे में नहीं पता है शक्तिमान। तीन साल पहले तक शक्तिमान को किल्विष के इस पाप क्षेत्र के बारे में नहीं पता था।
लेकिन तुम कैसे इस पाप क्षेत्र को जानती हो?
ये जानती है क्योंकि ये तुम्हारे भविष्य की गीता है शक्तिमान। जो बातें तुम्हारे जीवन में होने वाली हैं वो सब इनके साथ हो चुकी हैं।
हाँ शक्तिमान, तुम किल्विष के पाप क्षेत्र के बारे में छह महीने बाद जानोगे।
छह महीने के बाद? लेकिन कैसे?
दरअसल छह महीने बाद तुम्हें शहर शहर में रहस्यमय परछाई का आतंक देखने को मिलेगा।
अरे देवी जी, देवी जी, ये ये परछाई तो सचमुच हमारी तरफ बढ़ती चली आ रही है, बढ़ती चली आ रही है देवी जी। ये ये तो हमें खा जाएगी। अब क्या करें? जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपीस। अब तो हमें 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 सिर्फ पवन पुत्र हनुमान बचा सकता है। अरे हनुमान जी बचाइए, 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 हनुमान जी बचाइए। उड़न खटोले पर उड़ जाऊं, तेरे हाथ कभी ना आऊं, ओ परछाई तेरे हाथ कभी ना आऊं। उड़न खटोले पर उड़ जा, हवा में उड़ता जाए मेरा उड़न खटोला पतरे का, मेरा उड़न खटोला पतरे का।
गंगाधर, क्या हो रहा है? ओह my God,
देवी जी, देवी जी, अरे देवी जी देखिए जरा, देखिए, पकड़ा पकड़ी का खेल खेल रहे हैं हम परछाई के साथ।
Gangadhar, ये क्या हो रहा है गंगाधर? गाड़ी कैसे ऊपर उड़ रही है? ओह my God,
उल्लू बना दिया।
वो परछाई दरअसल रुआक्ष ग्रह से आए रुआक्षिनों की स्पेसशिप की होगी।
स्पेसशिप धरती पर?
हाँ shaktimaan, वो रुआक्षिन धरती पर आएंगे शक्तिपुंज की तलाश में, ताकि उस शक्तिपुंज की मदद से वो उन भावनाओं को, प्राचीन भारतीय ज्ञान को जान सके जिसे वो भूल चुके होंगे।
हाँ, इन रुहाक्षिनों के बारे में मैं भी जानता हूँ shaktimaan. मेरे समय के सारे बच्चों को भी इनके बारे में पता है। हमने इन्हें shaktimaan की पुस्तकों में से पढ़ा है।
इन्होंने shaktimaan की वही पुस्तकें पढ़ी होंगी जो हम अब छापने जा रहे हैं।
लेकिन रुआक्षिनों से उस पाप क्षेत्र का क्या रिश्ता?
मेरी पूरी बात तो सुनो, मैं तुम्हें वहां से बताती हूँ जब मैंने रुआक्षिनों की स्पेसशिप को पहली बार देखा था। My God, ये लोग वापस आ रहे हैं। अब मैं क्या करूं?
फिर उसके बाद मैं उनके मदरशिप में गई, जहां पर मैंने उनके सुपर कंप्यूटर को देखा था। मतलब तुम्हारे समय के हिसाब से मैं ये सब कुछ छह महीने बाद देखूंगी।
क्या सोच रही हो?
हाँ, वो क्या ये लोग पृथ्वी पर फिर से हमला करने की तैयारी कर रहे हैं?
हाँ, क्योंकि हमने पृथ्वी वासियों को जितना वक्त दिया था वो खत्म होने वाला है। उन्होंने अभी तक नहीं लौटाया हमारे साथी को। कहाँ है तुम्हारा वो शक्तिमान? तुम तो कहती थी वो हमारे साथी को लेकर वापस जरूर आएगा,
हाँ, वो आएगा, जरूर आएगा। वो पृथ्वी पर विनाश कभी नहीं होने देगा।
मगर ऐसा लगता नहीं है। उसे अगर आना होता तो अब तक आ चुका होता।
नहीं नहीं, वो जरूर आएगा और आपके साथी को भी सही सलामत ले आएगा।
समय रहते हमारा साथी हमें वापस मिल जाए तो ठीक है, वरना पृथ्वी वालों को सबक सिखाने के लिए पृथ्वी पर तबाही होकर रहेगी।
फिर वहां जैकॉल भी आएगा।
वही जैकॉल जिसने अभी अभी समर कैंप में जौंक जौंका और केकड़ा मानव बनाया था।
हाँ, वही जैकॉल, और वो राक्षसों को तुम्हारा दुश्मन बना देगा।
शक्तिमान? अरे ये किसका नाम ले रहे हैं आप? शक्तिमान भला ये काम क्यों करेगा? अरे वो तो शैतान है, शैतान। अपनी शैतानी से उसने पूरी पृथ्वी पर कब्जा कर रखा है। हम पृथ्वीवासी उसके जुल्म से परेशान हैं। आपके इस साथी को भी उसी ने कैद कर रखा था।
क्या नाम है तुम्हारा?
मेरा नाम जयकाल है, doctor Jaikal, the great scientist.
Doctor Jaikal. मगर शक्तिमान ने हमारे साथी को किस मकसद से कैद कर रखा था?
ताकि वो इसके जरिए आप लोगों तक पहुंच सके और फिर आप लोगों को भी अपना गुलाम बना सके। वो तो वो तो ऐन वक्त पर मैं अपनी जान पर खेलकर इसे छुड़ा लाया और फिर सारी पृथ्वी विनाश से बच गई।
झूठ झूठ बोल रहा है ये सुपर कंप्यूटर, इसकी बातों में मत आना।
कौन है इधर? ओ, गीता विश्वास। तो शक्तिमान ने अपना जासूस पहले ही भेजा है यहां।
जासूस?
हाँ, जासूस।
ये शक्तिमान की जासूस है। सारे पृथ्वीवासी इसे इसी रूप में जानते हैं। इसका यहां होना बहुत ही खतरनाक बात है। आप आप अपनी सुरक्षा व्यवस्था मजबूत कर लीजिए, क्योंकि शक्तिमान आप लोगों पर कभी भी कभी भी हमला कर सकता है।
झूठ। शक्तिमान कभी किसी पर हमला नहीं करता।
आपको अगर मुझ पर यकीन ना हो तो आप खुद पृथ्वी पर अपने तेज कैमरे के जरिए यह दृश्य देख सकते हैं।
ठीक है, अभी पता चल जाएगा।
ये देखिए, ये देखिए, ये ये सारी तैयारियां आप लोगों पर हमला करने की हो रही है। अब बताओ, जयकाल क्या झूठ बोल रहा था?
हाँ, मैं अब भी कहूंगी कि तुम झूठ बोल रहे हो।
मगर हमें तुम झूठी लग रही हो। शक्तिमान सचमुच हम पर हमले की तैयारी कर रहा है, लेकिन इतना याद रखना, वो हम पर कब्जा तो क्या हमारे नजदीक भी नहीं आ पाएगा। करतस नमकादिरोवी। हम तुम्हारे शक्तिमान को हमले का मौका नहीं देंगे। इससे पहले कि वो हम पर हमला करे, हमारा हमला उस पर हो जाएगा। नमका तिरो।
नमका प्रतिरोग, नमका प्रतिरोग।
ये ये देखिए,
शक्तिमान,
वो तो वो तो हमारी तरफ ही बढ़ रहा है।
घबराओ मत, वो हम तक पहुंचने से पहले ही मारा जाएगा।
shaktimaan,
यह है आपका असली साथी और वो रोआक्शिन इसका क्लोन है जिसे जयकाल ने बनाया है।
सत्य सत्य, टबड़ू टबड़ू।
जल्दी से अपने अंदर छिपे हुए जहर से shaktimaan और सुपर कंप्यूटर दोनों को नष्ट कर दो। जल्दी।
मेरी शक्ल,
shaktimaan, ये क्या? तुम वहां कैसे?
मेरी शक्ल
हाँ shaktimaan, तुम्हें हूबहू अपनी शक्ल से मिलता जुलता एक चित्र दिखाई देगा,
हाँ, वो चेहरा श्री सत्य का होगा जो सूर्यवंशियों के पहले महागुरु थे। लेकिन तुम उनके बारे में ज्यादा नहीं जान पाओगे shaktimaan.
क्यों?
क्योंकि इससे पहले कि तुम कुछ जान सको, किल्विष अपने पाप किरणों से तुम्हें, मुझे और राक्षसों को अपने पास खींच लेगा। ये क्या है shaktimaan?
शक्तिमान, शक्तिमान, ये क्या है? शक्तिमान, ये क्या हो रहा है?
बधाई हो शक्तिमान, बधाई हो। आखिर तुम अंधेरे के गुलाम बनने चले आए हो।
कौन हो तुम?
मैं कौन हूं?
मैं ही हूं वो अंधेरा जो सूर्य के पैदा होने से पहले ब्रह्मांड में था और सूर्य के खत्म होने के बाद भी ब्रह्मांड में रहेगा। मैं ही हूं वो अंधेरा जो पाप बनकर लोगों के मन में रहता हूं और फिर मौत बनकर उनकी आत्मा को निगल जाता हूं। देखना चाहते हो मेरी शक्ल? आज तक मैंने अपना चेहरा किसी को नहीं दिखाया है shaktimaan. तुम ही हो वो भाग्यशाली जिसे मैं अपना चेहरा दिखाऊंगा। हाँ, ये शक्ल है अंधेरे की। अंधेरे का राजा हूं मैं, तमराज किल्विष हूं मैं।
हाँ, मैं जानता हूं तुम ही वो किल्विष हो जो इस दुनिया में पाप फैला रहा है। अच्छा हुआ जो मेरा सामना तुमसे हो गया, क्योंकि मेरे जीवन का उद्देश्य सिर्फ तुम्हारा सर्वनाश है तमराज किल्विष।
shaktimaan, ये सतयुग नहीं कलयुग है। ये मेरा युग है, पाप का युग है ये। इस युग में तुम मेरी शक्ति को नहीं जानते। आज दुनिया में मेरी एक आवाज से युद्ध के शंखनाद बज उठते हैं। मेरे ही दिए गए लालच और प्रलोभन से इतिहास के पन्ने खुलते हैं और बंद हो जाते हैं। सारी दुनिया में मेरा ही साम्राज्य है, सिर्फ मेरा। इसलिए मेरा सर्वनाश असंभव है। पूरी दुनिया में सिर्फ मैं हूं, मैं ही मैं।
अगर इस दुनिया में सिर्फ तुम्हें ही होना होता तो shaktimaan कभी नहीं बनता। इस दुनिया के लोगों में shaktimaan के प्रति विश्वास कभी नहीं जन्म लेता, और यही विश्वास अंधेरे के सर्वनाश का कारण बनेगा किल्विष।
अंधेरा कभी खत्म नहीं होगा, नहीं होगा shaktimaan, क्योंकि दुनिया में पहले से ही है अंधेरा, उसके बाद आई है रोशनी और उसका विश्वास।
जब दुनिया में कुछ नहीं था तब क्या था? अंधेरा था। जब दुनिया नहीं थी तब क्या था? अंधेरा था। जब हवा, मिट्टी, पानी नहीं थे तब क्या था? अंधेरा। जब चांद, सूरज और सितारे नहीं थे तब क्या था? सिर्फ अंधेरा शक्तिमान, सिर्फ अंधेरा। और अंधेरा ही कायम रहेगा हमेशा।
तुम भूल रहे हो किल्विष, अंधेरे को खत्म करने के लिए ही पैदा की है ईश्वर ने रोशनी। और रोशनी की एक छोटी सी किरण ही काफी होती है अंधेरे को भेदने के लिए। और शक्तिमान उसी रोशनी की एक छोटी सी किरण है तमराज किल्विष। आज तुम्हें इस संसार से मिटना ही होगा, मिटना ही होगा।
शक्तिमान, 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 छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे, शक्तिमान, शक्तिमान, छोड़ो, छोड़ो मुझे, शक्तिमान, छोड़ो।
अंधेरे को मिटाने चले थे और आते ही गलती कर बैठे, क्रोध में आ गए थे। और क्रोध अंधेरे का पहला साथी होता है। बधाई हो शक्तिमान, बधाई हो, तुम अंधेरे के नजदीक आने लगे हो।
ये क्या हो रहा है मुझे? मेरी ताकत कम क्यों होती जा रही है? कैसी किरणें हैं ये?
ये किरणें नहीं, पाप की शक्ति है। कलयुग की शुरुआत से लेकर आज तक जितने भी पापी हुए हैं, उन सब की पापी आत्माएं कैद हैं इस गोले के अंदर, और यही तुम्हारी काट है। इसके सामने तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो सिवाय मजबूर होने के।
सच कभी मजबूर नहीं हो सकता है किल्विष, सच कभी मजबूर नहीं हो सकता। तुम अपने पाप से मेरे शरीर को कष्ट जरूर पहुंचा सकते हो, मगर मेरी आत्मा को नष्ट नहीं कर सकते किल्विष, आत्मा को नष्ट नहीं कर सकते, क्योंकि आत्मा को न तो कोई शस्त्र ही काट सकता है, न ही आग जला सकती है। आत्मा अजर है किल्विष, आत्मा अमर है।
इसीलिए तो इंसानों की आत्माओं से संबंध रखता है तमराज किल्विष।
काम, क्रोध, मोह और लोभ, मद और मत्सर, मेरे इन्हीं अनुचरों के द्वारा मैं पहले इंसान की आत्मा को पापी बनाता हूं और पापी बनने के बाद ये आत्माएं मेरी गुलाम बन जाती हैं और हर गुलाम बनने वाली आत्मा के साथ साथ मैं हो जाता हूं और भी अधिक शक्तिशाली। ये देखो, पूरी दुनिया में कितनी आत्माएं मेरी गुलाम हैं। कीड़े मकोड़ों की जिंदगी दी है तमराज किल्विष ने उन्हें, और यही मकसद है तमराज किल्विष का, दुनिया के सारे मनुष्यों को पापी बनाकर उन्हें गंदी नाली का कीड़ा बना देना और फिर हमेशा हमेशा के लिए अंधेरे में गर्द कर देना। उन्हीं कीड़े मकोड़ों में से एक कीड़ा तुम्हें भी बनना है शक्तिमान।
तुम सिर्फ उन्हें ही अपना गुलाम बना सकते हो तमराज किल्विष, जिन्हें खुद पर विश्वास नहीं होता। जिस इंसान के अंदर आत्मविश्वास होगा, जिसे सच का एहसास होगा, वो तुम्हारा गुलाम कभी नहीं बनेगा किल्विष, तुम्हारा गुलाम कभी नहीं बनेगा।
अगर तुम्हारा आत्मविश्वास तमराज किल्विष ने खत्म कर दिया तो
नामुमकिन किल्विष, नामुमकिन। तुम मुझे मार सकते हो, मगर मुझसे मेरा आत्मविश्वास कभी नहीं छीन सकते, कभी नहीं।
शक्तिमान, अगर मैं चाहूं तो पलक झपकते ही तुम्हें खत्म कर सकता हूं, लेकिन मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता हूं, क्योंकि मैं तुम्हें अंधेरे का गुलाम बनाना चाहता हूं।
रोशनी कभी अंधेरे की गुलाम नहीं बन सकती तमराज किल्विष।
अभी तक नहीं बन पाई थी, मगर अब तुम्हारे जरिए बनेगी शक्तिमान, तुम्हारे जरिए। तुम देखना कि तुम्हारे जरिए मैं रोशनी को किस तरह अपना गुलाम बनाता हूं।
नहीं शक्तिमान, छोड़ो, छोड़ो मुझे। नहीं शक्तिमान, छोड़ो मुझे। नहीं,
नहीं बना पाओगे तुम, कभी नहीं बना पाओगे तुम, कभी नहीं बना पाओगे।
बनाऊंगा शक्तिमान, जरूर बनाऊंगा। ये मेरे पापों का क्षेत्र है, यहां ज्यादा देर तक नहीं टिक पाएंगी तुम्हारी आत्मशक्ति। उन्हें कमजोर होना ही होगा, और जैसे जैसे कमजोर होती जाएंगी तुम्हारी आत्मशक्ति, वैसे वैसे तुम अंधेरे के करीब आते जाओगे, बहुत ज्यादा अंधेरे के करीब।
नहीं शक्तिमान, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो, छोड़ दो शक्तिमान, छोड़ दो मुझे। नहीं शक्तिमान, नहीं। इसीलिए मैं तुमसे कह रही हूँ, तुम वहां जाओगे ना तो शक्तिहीन हो जाओगे और फिर किल्विष के कैद में चले जाओगे।
लेकिन तुम मुझे आगे तो बताओ, आगे क्या होगा? किल्विष के क्षेत्र से निकलकर हम कहां जाएंगे?
शक्तिमान, भविष्य के बारे में सोचना छोड़ दो और ये सोचो कि हमें क्या करना चाहिए। मेरा समय यंत्र तो अभी भी किल्विष के पास है। इसके अलावा हमें किल्विष से ये भी जानना है कि उसने शक्तिमान को किस समय में भेज दिया है।
लेकिन लेकिन मैं समझता हूं कि हमारे वहां जाए बगैर कुछ नहीं होगा गीता। मुझे यह खतरा उठाना ही होगा। आओ मेरे साथ।
अति उत्तम शक्तिमान, अति उत्तम। मेरा टोही यंत्र वहां की ध्वनियां भेजने लगा है। अब हम वहां जाए बगैर उनकी बातें सुन सकते हैं। आओ उनकी बातें सुनो शक्तिमान।
अंधेरा कायम रहे तो तुम आ गए मेरे भविष्य।
स्पष्ट सुनाई दे रही है उनकी आवाज, स्पष्ट सुनाई दे रही है शक्तिमान। भविष्य का किल्विष वर्तमान के किल्विष के साथ है। सुनो क्या कह रहे वो।
तो समय यात्रा पर भेजने के बाद भी वापस आ गया है शक्तिमान। हाँ, ये मेरी समझ में नहीं आ रहा है, ये कैसे हुआ? ये नहीं हो सकता है। समय यात्रा पर गया कोई शख्स समय यंत्र के बिना वापस नहीं लौट सकता है। फिर शक्तिमान कैसे वापस लौट आया? कैसे? उसे जरूर किसी की मदद मिली होगी, लेकिन किसकी? सूर्यांशी ही उसकी मदद कर सकते हैं। ये बताया था तुमने, तुम्हारे पीछे तुम्हें ढूंढते हुए सूर्यांशी ही यहां आने वाले थे। हाँ, एक सूर्यांशी बच्चा आया है भविष्य से मुझे भविष्य में वापस ले जाने के लिए, लेकिन मेरी ताकत के सामने कमजोर है वो, मुझसे डर कर भाग गया। तो फिर उसी सूर्यांशी बच्चे ने शक्तिमान की मदद की होगी भविष्य से लौट। नहीं, वो भी ऐसा नहीं कर सकता है। क्यों? उसके पास भी तो समय यंत्र है। समय यंत्र के बावजूद भी शक्तिमान को समय यात्रा से वापस नहीं ला सकता है। क्यों? क्योंकि उसे पता ही नहीं कि मैंने शक्तिमान को किस समय में भेज दिया है। बिना इसका पता चले वो उस समय में जा ही नहीं सकता है जहां मैंने शक्तिमान को भेजा है। और बिना उस समय में गए वो शक्तिमान को वापस ला ही नहीं सकता है।
लेकिन shaktimaan को तुमने भेजा किस समय में था? उसी समय में जब पृथ्वी का जन्म नहीं हुआ था, सौर मंडल के किसी भी ग्रह का जन्म नहीं हुआ था, उसी समय के अंतरिक्ष में भटकने के लिए भेज दिया था shaktimaan को।
सौर मंडल के ग्रहों के जन्म से पहले?
लेकिन फिर उस युग से बिना किसी मदद के वापस कैसे आ गया वो? यही तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है मेरी समझ में। नहीं, उसे कोई ना कोई मदद तो मिली होगी, और ये मदद सूर्यांशियों से ही मिली होगी। shaktimaan को बचा नहीं पाएंगे सूर्यांशी। अब अंधेरा उसे वहां जाकर मारेगा जहां सूर्यांशी पहुंच ही नहीं सकते। तुम्हारा मतलब कहां जाना चाहते हो तुम? आज से पच्चीस वर्ष पूर्व संवत दो हजार बत्तीस वैशाख मास की अमावस्या की रात का दूसरा पहर, तीन घड़ी, यही वो दिन था जब काशी के जंगलों में वो बच्चा अरुंधति के साथ था और उसे मारने की कोशिश कर रहे थे अंधेरे के शैतान। वो तो नहीं मार पाए, लेकिन मैं जाकर अतीत में shaktimaan को खत्म कर दूंगा। अगर वो अतीत में खत्म हो गया तो वर्तमान में अपने आप खत्म हो जाएगा और चारों ओर कायम रहेगा अंधेरा, पाप जो shaktimaan की वजह से कम होता जा रहा है। मुझे उसे बचपन में जाकर खत्म करना होगा, उसे बचपन में जाकर खत्म करना होगा।
shaktimaan shaktimaan shaktimaan. होता है जब आदमी को अपना ज्ञान, कहलाया वो shaktimaan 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 shaktimaan.